नमस्कार आज के इस वीडियो में यहां पर मैं आपको एक एसा तरीका बताऊंगा जिनसे आप केवल एक से दो दिन में ही यह जो दाद खाज और खुजली है इनसे आप आसानी से छूट कारा पास सकते हैं यहां पर आपने देखी लिया होगा कि यह जो है यह गेंदे का फू आप द्यान से देखिए ध्यान से सुनिये और दोस्तों आपका ज्यादा टाइम भी नहीं लूँगा तो चलिए और कुछ ना करिदे फटाफट से में आपको बताता हो कि दाज खाज और खुजली से किस तरह से आप इस नुश्के की मदद से यह जो फूल है और यह पतियो और दोस्तों को करना किया है यह जो पत्तिय आप वैसको अच्छी तरह से वह उस करके आपको पतियों को आप अलग करके इसको लगबग दो से तिन टुक्ड़ों में का लीजिए तो मैंने यहां आपको दिखाने के लिए इस तरह से गाटह पर तो आपको लगबग अथाकब पानी लेना है और the cup पानी में इस जो पतीया है आपको इसको लगबग उबालनाए आपको जब तक आपको लगे कि आथाकब शे आधा पानी न रही जाए तो इस तरह से आप धिमीयाज compliant पर गेश उपे इसको उबाले दिये तो आपको फूल की ये जो पंखुडिया ये आपको निकाल लेनी है तो दोस्तो हमने यहाँ पर इसकी यह जो चटनी है वो पहले से ही अब बना कर रखे इस फूल की यह देखिए एक से दो फूल की मैंने यहाँ पर यह जो चटनी है वो यहाँ पर बना कर रखी हुई थी इसके बाद जो हमने जो पानी जो ठंडा होने के लिए छोड़ दिया थ उस इसे पर यह जो पानी है इनसे आपको वस करना है यह जो पतिया है आपको वह नहीं निकालने केवल पानी है वह इस तरह से आप ले लिजिए कोटन की मदद से अच्छी तरह से आप इस तरह से इसको वस कर लिजिए तो अच्छी तरह से जब वस हो जाए तो आप इसको सु बिजली जहां भी प्रॉब्लम से तो वहाँ पर आप इसको इस तरह से अपले कर दीजिये हलका सा मसद करें बिल्कूल हलका सा इस तरह से आप रहूं रहुं लगवजstudy 10-15 सेकंट तक आप इस तरह से हलका सा मसाज कर लीजिए इस तरह से आपको कर दिना है और आपको लगे कि जब यह अच्छी तरह से सुख गया है अब दिन में इस नुस्के की सबसे खास बाती है कि आप दिन में कभी भी इसका यूश कर सकते हैं लगबग यह दस से पंदरा मिरित में आसानी से सुख जाएगा जब सुख जाए तो आप इसको अच्छी तरह से गर्म पानी से जहां भी आपने नुस्का लगाया है वहां पर गर्म पानी की मदद से उस जगा को वस कर लीजिए केवल एक के दो बार के इस्तमाल से ही देखेंगे कि आपकी जो दाद खाज और खुजिली थी वह इस गेंदे के फूल झाल झाल से जब हम पानी से जब नुछ । Φ झाल झाल से नुच्छी इसे जब एक के झाल से तरहा है के जब हम जब है तो पर यह जब हम प्मोवब के लेगा है